किसान की फसलों की बहुत अधिक समस्या हो गई थी। उनकी खेती पर नकली भालू और चालाक खरगोश ने हमला किया था। वे फसलों को खा गए और किसान को बहुत नुकसान पहुंचाया। Chintu, एक बहादुर और बुद्धिमान चिड़िया, ने सोचा कि इस समस्या को हल किया जा सकता है। उसने अपने दोस्तों Motu भालू और चलबाज खरगोश को बुलाया। Chintu ने सभी को समाधान के लिए बुलाया। उसने कहा, हमें मिलकर किसान की मदद करनी चाहिए। हमें एक योजना बनानी चाहिए जिससे हम नकली भालू और खरगोश को पकड़ सकें। Motu भालू ने कहा, हाँ, हमें साथ मिलकर किसान की मदद करनी चाहिए। और चलबाज खरगोश ने उससे सहमति दी। Chintu ने उन्हें बताया कि उन्हें चुपचाप सबसे पहले अपने पर्यावरण में बसने देना चाहिए। फिर वे खेत में नकली भालू और खरगोश को धरातल में पकड़ सकेंगे। जब नकली भालू और खरगोश आए तो Chintu ने उन्हें धरातल में पकड़ लिया। फिर किसान ने उन्हें अपने खेत से दूर कर दिया। किसान ने Chintu और उसके दोस्तों को बहुत धन्यवाद दिया। उनकी मदद से उनकी फसलें सुरक्षित रहीं। इसका सबक, यह कहानी हमें यह सिखाती है कि समस्याओं का सामना करने के लिए साथ मिलकर काम करना महत्वपूर्ण है। जब हम एकजुट होते हैं तो हम हर समस्या का समाधान कर सकते हैं।